कि नमस्कार दोस्तों वेलकम टू माइक विडी स्कूल बेस्ट यूटूब चैनल फर्स्ट आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कल के दिन यानी मंड़े के दिन निफ्टी और बैंक निफ्टी कैसे परफॉर्म कर सकते हैं पहले हम निफ्टी के बात करें अगर पॉइंट पॉइंट निचे आके क्लोज हुआ था दोस्तों इतनी वीक्नेस इसलिए इंट्रडे में क्योंकि साथ आफ्रिका में एक कोविट का न्यू वेरियंट आया है जिससे जो वैक्सिन लिया है उनको भी कोविड हो रहा है तो इसलिए वह बहुत डेंजर वेरियंट पर अगर देखिंगे 16,000 830 में ट्रेड कर रहा है तो एक गापड़न पॉसिबल है कल के दिन एक हंड्रेड वन्फिफ्टी पॉइंट सब गापड़न होगा अगर 16,800 या 16,900 में ओपनिंग होता है तो आपको शॉर्ट पॉजिशन नहीं बनाना चाहिए अभी आपके वास एक्सिस कैश रेगा आप यूस कर सकते हो क्वालिटी स्टॉक्स रेने में जैसे भारती ये रिटेल हो गया टॉप ब्लूचिप कंपनिस रिलाइंस ये सारे स्टॉक्स को आप बढ़र सकते हो पोटफोलियो में और अपको अच्छे रिटेंस मिल सकते एक डीप करेक्शन हो रहा सकता है अगर 17,000 ब्रेक करता तो 16,500 के लेवल्स में निफ्टी जा सकता है तो अगर आपको रिस्क लेना है तो अगर गाप डाउन होता है तो भी आप पूट ले सकते हो पूट में आपको अच्छा प्रॉफिट होगा अभी हम बात करेंगे बैंग बैंग निफ्टी के बात करें फ्यूचर्स के तो बैंग निफ्टी 36,157 के लेवल्स में फ्राइडे को 3.23 इसमें ज्यादा वीकने से 36,000 ब्रेक करते 35,000 34,500 के लेवल्स भी पॉसिबल है बैंग निफ्टी में तो दूस्तों गैपड़न अगर ओपन होता है 100 200.50 में या फ आपको पूट ऑप्शन भाई करना चाहिए 35,500 का पूट ऑप्शन लेके आप होल्ड कर सकते हो अच्छा प्रॉफित आपको हो सकता है कि यह अगर कोरना वायरस अगर बढ़ता है अगर साउथ आफ्रीका जो वेरियंट आया है अगर यह जल्द से जल्द अगर फेलता है त जो माइक्विटी स्कूल के तरफ से 16 टाइपस के बेसिक टू अडवांस स्टॉक मार्केट एंड इन्वेश्मेंट कोर्सेस को डिजाइन किया गया है जो की बिल्कुल फ्री है वह आपको मंडे टू सैटेड़े एवरी डे मिलेगा अपको एंड्रोल करने के लिए वाट्स